इस लेसन में मैं आपसे बात करूंगा about ad schedule and ad rotation. Ad schedule and ad rotation. कल हमने बात की थी अबाउट बजट। I hope आपने कैलकुलेशंस करके देखी थी कि आपको कितना प्रोजेक्टेड बजट चाहिए होगा या फिर आप कितने बजट से स्टार्ट कर सकते हो। ठीक है, सो चलिए आज बात करते हैं about ad scheduling and ad rotation. जब भी आप एड बनाओगे तो देखो आपके पास दो ऑप्शन आ रहे हैं, पहला है एड शेड्यूल और दूसरा है एड रोटेशन। तो पहले मैं बात करता हूं आपसे अबाउट एड शेड्यूल। तो जैसा आप नाम से समझ, पहले तो बात करते हैं क्या शेड्यूलिंग होती क्या है। देखो काफी सारे लोग क्या हैं वो बड़ा इनोवेटिव करने की कोशिश करते हैं कुछ, कि भाई ऐसा करते हैं सुबह मैं रात को एडे बंद कर देता हूं, सुबह एडे चला देता हूं, दोपहर में बंद कर देता हूं, शाम को चला देता हूं, ताकि उनके एड जो एड स्पेंड है वो सही से कर सके, राइट। अब देखो होता क्या है, जब भी आप ऐसा काम करना चाहते हो, मतलब आप ads को शेड्यूल करना चाहते हो, आप चाहते हो किसी समय एड चले किसी समय ना चले। से मैं चाहता हूं मेरी एड मंडे को पूरा दिन चले और ट्यूसडे को सुबह 10 बजे से लेके दोपहर के 3 बजे तक चले और वेडनेसडे को सुबह 7 बजे से लेके 11 बजे तक चले और शाम को 2 बजे से लेके 8 बजे तक चले और थर्सडे को मेरी एड ना चले। ठीक है, सपोज मैं कुछ ऐसा इनोवेशन चाहता हूं। अब ये सुनने में तो बहुत अच्छा लग रहा है, बट पॉइंट है कि आप ये जो कर रहे हो किस चीज के बेस पे कर रहे हो। क्या आपके पास एक ऐसा कोई डेटा है जो आपको ये बता रहा हो कि भैया एड इस दिन अच्छा चलती है, इस दिन अच्छा नहीं चलती, या आप ये अज्यूम करके कर रहे हो? अगर आपके पास डेटा नहीं है ये करने के लिए, मेजॉरिटी लोग क्या करते हैं वो बिना किसी डेटा के ये काम करते हैं। मतलब उनको लगता है कि ट्यूसडे को इतने बजे कन्वर्जन अच्छी आएगी, वेडनेसडे को नहीं आएगी, तो ये काम कर देते हैं। आपको ऐसा नहीं करना है। आपको पहले अपनी रिपोर्ट्स देखनी है, अपनी ads एनालाइज करनी है, फिर आपको देखना है कि आपकी ads कब अच्छा परफॉर्म कर रही है कब नहीं कर रही। Then अगर वो रिपोर्ट कुछ सेंस बनाती है then आपको एड शेड्यूलिंग करनी है। रिपोर्ट पढ़ना आप बाद में सिखाऊंगा आपको, उसके बाद आपको शेड्यूल करनी है। जस्ट आपको ऐसे ही एड शेड्यूल नहीं करनी।
ठीक है। अब सपोज करो कि आपने डेटा देख लिया और आपको शेड्यूल करनी है, तो आप करोगे क्या, जब आप ऐड बनाओगे तो देखो यहां पे एक शेड्यूल का ऑप्शन आएगा। बाय डिफॉल्ट ये शेड्यूल क्या है, ऑल डेज 24 आवर्स। आप चाहो तो क्या कर सकते हो, इसको अपने हिसाब से चेंज। फॉर एग्जाम्पल आप गए ऐड में, इसको पहले तो उड़ाओ, और ये ऑल डेज है ना, सपोज मैंने कर दिया मंडे 10 बजे से लेके 3 बजे तक मेरी ऐड चले, तो यहां पे मैं ले लेता हूं सुबह 10 से लेके 3 बजे तक, ठीक है। और ट्यूसडे नहीं सर, मंडे पूरा था, चलो कोई नहीं, वेडनेसडे 7 से लेके 11, तो यहां पे लो वेडनेसडे सुबह 7 से लेके 11 बजे तक, राइट। और अगेन वेडनेसडे 2 से लेके 8 तक, तो यहां पे लिया मैंने वेडनेसडे और 2 is 14 and 8 is 20, right. और ऐसे ही आप और शेड्यूल आगे ऐड कर सकते हो, बट ये ध्यान रहे आपको ये शेड्यूलिंग तभी ऐड करनी है जब आपके पास ये डेटा हो आपकी इस बात को बैक करने के लिए। अगर आपके पास डेटा नहीं है जो आपके इस एक्शन को सब्सटेंशिएट करे तो आपको ये काम नहीं करना, राइट। प्लीज प्लीज प्लीज, मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं, पहले डेटा रीड करो तब ये काम करो। तो ये आपके पास ऑप्शन है एड शेड्यूलिंग, ऐसे काम करती है। Then we have ad rotation. अब एड रोटेशन क्या होता है, जब भी आप google पे कैंपेन्स बना रहे हो तो आप मल्टीपल ads बना सकते हो, मल्टीपल ads, राइट। आप कई सारी एड बना सकते हो। तो अब google आपसे पूछ रहा है कि भैया ये एडें तो इतनी सारी बना दी, 4 एडें बना दी, अब इन 4 एडों को मैं कैसे दिखाऊं, क्या सबको मैं बराबर दिखाऊं या जो सबसे बेस्ट परफॉर्म कर रही है मैं उसको सबसे ज्यादा दिखाऊं। अब ये सबसे ज्यादा बेस्ट एड कौन सी परफॉर्म कर रही है ये कौन डिसाइड करता है, तो ये डिसाइड करता है google. और कई बार क्या होता है, google इसको बहुत जल्दी डिसाइड कर लेता है। google उतने अच्छे से सारी ads को एनालाइज नहीं करता ये डिसाइड करने के लिए कि कौन सा एड सबसे अच्छा काम कर रही है, जिसे कि आप सैंपलिंग एरर कह सकते हो कि google को कभी कभी लग जाता है ये एड अच्छा काम कर रही है और उसको बैक करने के लिए डेटा बहुत कम है google के पास, बट google उसी एड को दिखाने लगेगा, बाकी को नहीं दिखाएगा, राइट। तो अगर आप पहला ऑप्शन सेलेक्ट करोगे which is optimize prefer best performing ad, तो जो बेस्ट परफॉर्मिंग एड है google उसे ही दिखाएगा। अगर आप दूसरा लोगे तो do not optimise, उसमें google क्या करेगा, सारी ads को बराबर दिखाएगा, ठीक है। Then तीसरा ऑप्शन क्या है, ऑप्टिमाइज फॉर कन्वर्जन, ये अभी यहाँ पे अवेलेबल नहीं है और लास्ट ऑप्शन भी अवेलेबल नहीं है हमारे पास। तो मैं क्या प्रेफर करता हूं, मैं हमेशा लेता हूं do not optimize rotate ads indefinitely, मतलब मैं सारी ads को google को बोलता हूं कि भैया google इनको बराबर बराबर दिखाओ, then मैं 3-4 दिन बाद बेस्ड ऑन जो डेटा है मेरे पास वो मैं देख लेता हूं कि कौन सी एड बेस्ट काम कर रही है और मैं उस एड को कंटिन्यू रखता हूं और बाकी ads को मैं बंद कर देता हूं, ठीक है। मैं पहला ऑप्शन नहीं लेता क्योंकि पहला ऑप्शन लेके मैंने काफी टाइम देखा है google बहुत जल्दी ये डिसाइड कर लेता है कि कौन सी एड बेस्ट है google के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो ये है एड रोटेशन। मैं यहां पे लेता हूं हमेशा do not optimize rotate ads indefinitely, तो I recommend कि आप भी इसी ऑप्शन के साथ स्टिक करो, ठीक है। So that's it from today's lesson. आज के लेसन में आपने सीखा about ad scheduling and ad rotation. कल का जो लेसन है उसमें हम बात करेंगे अबाउट बिडिंग टाइप्स, ठीक है जी। That's it from today's lesson. Thank you so much.